गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं कोई कुकिंग की वीडियो नहीं लाई हूँ, आज मैं लाई हूँ हेल्थ ड्रिंक की वीडियो। देखिए ये वीट ग्रास है और इसे इम्यूनिटी बूस्टर भी बोल सकते हैं आप। इसकी जितने भी मतलब आप तारीफ़ करें कम है, क्योंकि हेल्थ के लिए इससे बेस्ट ऑप्शन कुछ हो ही नहीं सकता। और ये देखिए इसे आप आराम से अपने घर में छत पे गमलों में लगा सकते हैं। तो ये गेहूँ उगाई जाती है तो इसको बोलते हैं wheat grass. ये जब पाँच से छः इंच की हो जाती है तो इसे काट कर इसका जूस बनाया जाता है और वो हेल्थ के लिए इतना फ़ायदेमंद होता है, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए इतना अच्छा होता है कि मतलब वर्ल्ड में शायद कोई दूसरी इम्यूनिटी बूस्टर होगी इसके मुकाबले। तो अब ये देखिए इसको जब हम काटते हैं दो से ढाई इंच छोड़कर काटना चाहिए, तो क्या होता है कि पीछे से ये दोबारा आ जाती है। तो पाँच से छः गमलों की एक पर्सन के लिए बहुत होती है। अब ये देखिए दो से तीन इंच छोड़कर मैं इस तरीके से इसे काट लूँगी। काटने के बाद इसे हम बारीक बारीक काट लेंगे, क्योंकि ये बहुत ही मतलब टफ पीसती है जार में भी, तो जिससे कि जार पर कम से कम जोर पड़े, इसलिए हम बिल्कुल बारीक बारीक काट लेंगे। देखिए मैंने दो से ढाई इंच छोड़कर काटी है, तो क्या होगा जब तक हमारी ये गमलों की पहली ख़त्म होगी तो तब तक ये दूसरी आ जाएगी दोबारा। तो एक बार बोने के बाद इसे दो बार यूज कर सकते हैं। पाँच से छः गमलों की एक पर्सन की। ये देखिए मैंने इस गमले की पहले एक बार काट ली है, अब दोबारा होने लगी है। तो इसी तरीके से दोबारा फूट कर दोबारा होने लगती है। अब देखिए मैं बिल्कुल बारीक बारीक इसको काट लूँगी। एक पर्सन के लिए आपके पाँच से छः गमले काफ़ी होते हैं और दस से पंद्रह दिन में ये तैयार हो जाती है। अब ये देखिए मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। अब इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद इसको हम अपने जूसर में डाल लेंगे। अभी मैं जार में डाल लूँगी। जार में डालने के बाद इसमें हो सके तो फ्रिज का ठंडा पानी डालिए, और अगर फ्रिज का ठंडा पानी नहीं है तो आप नॉर्मल पानी भी यूज कर सकते हैं। अभी देखिए मैंने एक गिलास पानी ले लिया है, एक गिलास पानी इसमें डाल दूँगी और उसके बाद मैं इसे अच्छे से चलाते हुए पीस लूँगी। देखिए लगातार चलाते हुए इसे नहीं पीसना है, क्योंकि अगर ये गर्म हो गया तो इसके जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो ख़त्म हो जाएगी। तो इसे गर्म नहीं होने देना है, इसे धीरे धीरे करके बंद कर करके जार मिक्सी को मतलब तब पीसना है, जिससे कि इसका जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल रहे। देखिए ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल है जो नेचुरोपैथी में विश्वास रखते हैं और जो नेचुरोपैथी जानते हैं कि क्या होती है, वीट ग्रास क्या होती है। लेकिन जो लोग नहीं जानते हैं शायद उनको नहीं पता होगा कि वीट ग्रास एक बहुत ही अच्छा हेल्थ ड्रिंक होता है और इसे खाली पेट जब हम पीते हैं तो शायद ही कोई बीमारी ऐसी होगी जिससे ना कट पाती हो। बड़ी से बड़ी बीमारी का इसमें इलाज होता है।
क्योंकि हमारे शरीर की इम्यूनिटी पावर को इतना ज़्यादा बढ़ा देती है कि कोई बीमारी हमारे शरीर को घेर ही नहीं पाती है। अब देखिए ये तैयार हो गई है, तो इसको अब हम एक छन्नी में छान लेंगे। ये मैंने ग्लास ले लिया है और लोहे की छन्नी ले ली है, तो इसमें मैं इसे इस तरीके से छान लूँगी। इसका पूरा हमने अर्क निकाल लिया है। अब ये देखिए इस तरीके का कुछ हो गया है। अब ये पीने के लिए तैयार है। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए।